आज मैं दोस्तों आप सभी के संग शेयर करूंगी ये Eid का makeup लुक। तो ये जो makeup लुक है बहुत आसान है क्रिएट करने में और देखने में उतना ही खूबसूरत है। तो Eid पे आप जब लॉकडाउन चल रहा है तो हम ज़्यादा कुछ तो नहीं कर सकते हैं, बट हम अच्छे से तैयार तो हो ही सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना ये वीडियो। अपनी स्किन को स्किन केयर से अच्छे से प्रेप करने के बाद मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ प्राइमर। तो प्राइमर जो होता है आपके makeup के बेस को काफ़ी अच्छे से होल्ड करके रखता है। फिर मैं यूज़ कर रही हूँ दोस्तों यहाँ पे foundation. आप चाहें यहाँ पे B B C C cream भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास बेस प्रेजेंट है आप उसी को यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ foundation ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ एंड then एक बफिंग ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से बफ करूँगी ताकि ये इवनली मेरे फेस पे आ जाए और बहुत अच्छी सी फिनिश जो है वो मेरे बेस को मिल पाए इसे लगाने के बाद। Then मैं लूज़ पाउडर की हेल्प से अपने फेस को अच्छे से बेक कर रही हूँ ताकि जो मेरा makeup है काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बन जाए। नेक्स्ट मैं आइज़ के लिए makeup स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले जो है जितने भी गैप्स हमारी आईब्रोज़ में होते हैं उसे मैं फिल कर रही हूँ। उसे फिल करने के बाद मैं अच्छे से इसे जो है अब प्रेप कर लूँगी, यानी एक जेल टाइप का कुछ भी आप लगा सकते हैं आईब्रोज़ के ऊपर ताकि आपकी आईब्रोज़ जो हैं उनके हेयर्स इधर उधर मूव ना करें। और अगर आपके पास कुछ इस तरीके का प्रेजेंट है, जैसे इसमें मेरे पास Smashbox का जेल प्रेजेंट है, तो इसकी हेल्प से भी आप इसे अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे अपनी आईब्रोज़ को सेट कर रही हूँ क्योंकि जो foundation वगैरह है उसकी वजह से आपका जो कलर है वो थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है। तो मैं यहाँ पे इसकी हेल्प से अपनी आईब्रोज़ को सबसे पहले करती हूँ। उसके बाद जो है मैं अपनी आईब्रोज़ को हल्का सा हाईलाइट करूँगी ताकि जो ये आईब्रोज़ हैं काफ़ी अच्छे से पॉपअप होके आएँ। आप चाहें तो यहाँ पे नॉर्मल हाईलाइटर भी यूज़ कर सकते हैं, चाहें आप आईब्रो हाईलाइटर को भी यूज़ कर सकते हैं। Then मैं आई शेडो लगाऊंगी। तो एक बेस कलर जो है मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो पूरा बेस कलर जो है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर दूंगी मैं अपनी पूरी आईलिड पे। तो मैं यहाँ पे एक आपको करके दिखाती हूँ कि मैं किस तरीके से कर रही हूँ। तो फ्लफी ब्रश की हेल्प से मैं इसे इवनली अपनी आई आईलिड जितनी भी है उस पर डिस्ट्रीब्यूट कर रही हूँ ताकि एक बेस तैयार हो जाए। और जो नेक्स्ट कलर मैं लूँ जो कि एक डार्क कलर होगा, तो इसे मैं एकदम से कॉम्पैक्ट जो होता है ब्रश उसकी हेल्प से अच्छे से हाफ मून जो है बना रही हूँ। नेक्स्ट जो है मैं ओल्ड फैशन कलर जो है वो ले रही हूँ। तो ये प्रेस ब्रश जो है इसकी हेल्प से मैं जो है आइस पॉप कलर के नीचे से लगा रही हूँ। तो आइस पॉप कलर एक रेड कलर है, ओल्ड फैशन कलर जो है वो एक ब्राउन कलर है। तो इन दोनों को मैं एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी और जो बचा हुआ पाउडर मेरे जो ब्रश पर रह गया था पहले उसकी हेल्प से मैं नीचे जो है काजल नहीं लगाते हुए इसी को नीचे एक्सटेंड कर दूंगी ताकि जो लुक है वो इवन लगे और काफ़ी ज़्यादा अच्छा सा लगे। तो इस तरीके से आप इसे एक और अच्छा लुक दे सकते हैं।
फिर मैं यहाँ पर दोस्तों काजल ले रही हूँ। एक रफ लाइन जो है मैं हाफ में ड्रॉ कर रही हूँ। उसके बाद एकदम से एंगल ब्रश जो होता है उसकी हेल्प से इसे मैं अच्छे से स्प्रेड कर देती हूँ, स्मर्ज कर देती हूँ। तो अगर ये हल्का गीला होता है तो ये आसानी से स्मर्ज हो जाता है और काफ़ी अच्छा लुक जो है आपको मिल जाता है। तो इसमें एकदम प्रिसाइज काजल लगाने की ज़रूरत नहीं है, एक रफली आइडिया लेके आप लगा सकते हैं। उसके बाद इसे अच्छे से स्मर्ज कर देंगे तो ये कुछ इस तरीके का लुक देगा और काफ़ी अच्छा स्मोकी आई लुक जो है वो आपको बहुत जल्दी मिल जाता है। बाद दोस्तों मैं ऊपर वाली जो अपनी वाटर लाइन है उसमें भी काजल को अच्छे से लगा देती हूँ। नेक्स्ट मैं आईलैश कर्लर की हेल्प से अपनी आईलैशेस को कर्ल कर रही हूँ कुछ इस तरीके से, और उसके बाद जो है मैं मस्करा लेकर के इसे अच्छे से फिल करूँगी। तो मैं पहले आगे की जो लैशेज होती हैं उन्हें कोट करती हूँ एंड then पीछे की तरफ जाकर जिगजैग मोशन में ऊपर की तरफ करती हूँ। तो इससे जो है आईज जो होती है काफ़ी ज़्यादा खुली खुली लगती हैं और बड़ी भी लगती हैं और देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी लगती हैं। नेक्स्ट जो मेरे इनर कॉर्नर्स हैं उन्हें मैं हाईलाइट कर रही हूँ ताकि जो आइज़ हैं वो बहुत ज़्यादा वेकन अप लगे और काफ़ी ज़्यादा अच्छा सा लुक लगे, हाईलाइटेड लगे। उसके बाद जितना भी एक्सेस पाउडर जो मेरे फेस पे अब बचा हुआ है मैं उसे डस्ट ऑफ कर रही हूँ और मेरा फेस यहाँ पे अच्छे से बेक हो चुका है। अब मैं जो है यहाँ पे अपने फेस को हाईलाइट, काउंटर एंड ब्लश लगाऊंगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे काउंटर कर रही हूँ अपने फेस को। तो आप किसी भी ब्राउन्जर से आप इस अपने फेस को अच्छे से काउंटर कर सकते हैं। और एक ट्रिक भी है यहाँ पे, अगर आपके पास ब्राउन्जर नहीं है तो कोई भी ब्राउन कलर का आई शेडो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ जिसके लिए बनी है आप उसी के लिए यूज़ कीजिए। अभी काम चलाने की बात चलती है यहाँ पे, तो आप आई शेडो को भी यूज़ कर सकते हैं। तो ब्राउन कलर का आई शेडो जो आपकी स्किन टोन से एक दो कलर ज़्यादा हो उसे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और अपने फेस को अपनी फेस शेप के अकॉर्डिंग अच्छे से काउंटर कर लीजिए। तो वही जो मैंने यहाँ पे किया हुआ है। काउंटरिंग के लिए अगर आप चाहते हो मैं कोई वीडियो बनाऊँ तो मैं आपको जरूर बनाऊंगी, आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों यहाँ पे अच्छे से इसे ब्लेंड करने के बाद ब्लश लगाऊंगी। तो ब्लश को जो है मैं अपने चिक के बीच में से लगाते हुए अपनी टेम्पल्स की तरफ ले जाती हूँ। तो जिससे अगर आप हंसते हो और फिर जब अपने आप की जो फेस है उसे शांत रखते हो तो ये आपके गाल हैं वो लटकते नहीं हैं और जो आपका ब्लश है वो अपने फेस पे ही जहाँ पे है वहीं पे रहता है। तो आप स्माइल करके या फिर किसी अलग तरीके का फेस बना के नहीं कीजिए इस तरीके को, आप सीधे लीजिए ब्लश को और सीधे बीच में से ले आके टेम्पल की तरफ ले जाइए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे हाइलाइटर लगा रही हूँ। तो ये हाई पॉइंट जो होते हैं वहाँ पे मैं हाइलाइटर को यूज़ कर रही हूँ ताकि धूप में जब मैं जाऊँ तो काफ़ी अच्छा लगे, एक फ़ोटो क्लिक करें तो उसमें भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगे। उसके बाद जितना भी एक्सेस पाउडर है उसे डस्ट कर देंगे। लास्ट में यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ रेड कलर की lipstick. तो दोस्तों यहाँ पे मेरा makeup ख़त्म हो जाता है। अगर आप चाहें यहाँ पे तो सेटिंग स्प्रे भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये मेरा सिंपल और easymakeup लुक है जो बहुत आसानी से आप क्रिएट कर सकते हैं। I hope ये आपको पसंद आया होगा।